Hello students, welcome back to our classes again और I hope आप सब घर पर अच्छे होंगे और आप लोग अपना काम टाइम से कर रहे होंगे जैसे हम आपके साथ हर टाइम है आप भी अमरे साथ हर टाइम उसी तरीके से बने रहेंगे तो ठीक है students, आज हम करने वाले हैं अपने exercise 3.1 के कुछ और questions जिसमें सबसे पहले question number 5 देखो, देखने में question की statement बहुत बड़ी है लेकिन answer इतना बड़ा नहीं है, answer बहुत चोटा सा है अगर आप question ध्यान से पढ़ते हो तो एक बार में आपको बता देता हूँ की करना क्या है सबसे पहले आपको क्या दिया हुआ है, 3 player दियो है, कौन दिया है, 3 player और वो player कोन है, player number A, player B, player C हर एक player ने 4 games play की है, for example जैसे कोई cricket match खेलता है तो चार match खेले हैं हर किसी ने, यह आप एक बार let कर सकते हो बड़े cricket की बात नहीं हो रही, यहाँ पे सिर्फ game की बात हो रही है कि A player ने यह 4 games play की है, B player ने 4 games play की है, C player ने 3 games play की है क्योंकि एक जो game थी उसने play नहीं की छोड़के चला गया था तो आपको कहा क्या गया है, इस table के according आपको क्या करना है पहले part में answer देना है कि आप A का average निकाल के बताओ average क्या होता है, mean होता है, और mean कैसे निकालते हो sum of all observation divided by number of observations तो ये तो A part का answer है, करूँगा, don't worry, सिर्फ बतानी रहा करूँगा, लेकिन थोड़ा सा पहले overview दे देता हूँ, ठीक है, डरो मत बहुत जल्दी डर जाते हो, second part to find the mean number of point per game of C अब जो हमारा player C है, इसका अगर आप mean find out करना चाहो find out नहीं करना, सिर्फ बताना है कि अगर आप इसका mean find out करना चाहोगे तो किस से divide करोगे, जो divide में number of observation होता है किस के साथ करोगे, 3 के साथ, 1, 2, 3 के साथ या फिर 4 के साथ, 1, 2, 3, 4 तो आपको बताना है, कि किस के साथ divide करोगे और क्यों करोगे, अगर 3 के साथ करोगे, तो reason क्या है 4 के साथ divide करोगे, तो उसका क्या reason है clear है, answer बात में बताऊँ third part में कहता है, be played in all the four games how would you find the mean be player ने 4 टूर्नमेंट खेले है, 4 गेम्स खेल ली है तो उसका mean कैसे find out करें, simple है वो भी कैसे find out करने है, हम क्या करेंगे सबसे पहले आपको sum of observation divided by number of observation, simple उसके बाद last part है, who is the best performer देखो, जिसका average सबसे अच्छा होगा वो क्या होगा, सबसे अच्छा player होगा तो चलो, try करते हैं, करे try, चलो तो सुरू करते हैं, part number one के साथ तो यहां लिखेंगे find the mean to determine is average find number of points score per game तो यहां लिखो number of points number of points scored by A in four games four games कौन-कौन से point उसने score किये 14, 16, 10, 10 14, 16, 10, 10 ओके अब हमें क्या find out करना है, mean mean of a score A का जो score है, उसका mean क्या से निकाल लेंगे, sum of points sum of points ठीक है, sum of points in four games in four games divided by number of games he play he या c यह फिर यह आने की देते हैं A play A ने कितनी games play की हैं तो simple सी बात है, sum करने के लिए क्या करना पड़ेगा 14 प्लस 16 प्लस 10 प्लस 10 and divided by number of game played कितनी games के लिए हैं 1, 2, 3, 4 अब देखो कितना है 14 और 16 30 और यह 40 यह आपका 50 ठीक है, total कितना हो गया 50 हो गया तो आपका क्या आजाएगा 50 divided by 4 अब 4 की डिवाइड करो 50 के साथ क्या आएगा answer 4 बन जा 4 कितना बचा 1 उपर से क्या आगया 0 4 टू जा 8 फिर क्या बचा गया 2 अब क्या लगा सकते हो point और point से क्या मिलता है 1 0 मिलती है 4 5 जा 20 तो cancel हो जाएगा answer क्या आजाएगा आपका 12.5 कितना आगया 12.5 clear है mean कितना आगया A का 12.5 और यही तो find out करता तो पहले कत्व answer finish ठीक है अब second की बारी second question में तो सिर्फ आपको बताना है कि आप किस के साथ divide करोगे तो answer लिखो we would है ना you would लिखा ना उसने you would divide would you divide तो हम लिखें we will divide we will divide the sum of points by three किस के साथ divide करेंगे three के साथ अब reason because because player c player c play only three games three games जब उसने three games play की है three games पर participate किया है तो mean find out करने के लिए भी हम three से ही divide करेंगे four से क्यों divide करेंगे अब मानीजे आपने three test दिये है आपका average निकालना तो three से divide करना पड़ेगा अगर आप एक test में absent थे तो आपको वहाँ पर zero नहीं पूट कर सकती in case of data handling वहाँ पर zero नहीं पूट कर सकती वहाँ पर आपको in all the four games how would you find the mean simple सी बात है mean कैसे निकालेंगे mean of be score is equal to sum of points in four games number of games be played तो देखो थोड़ा space बना लेता हूँ और क्या करेंगे solve करेंगे और क्या करेंगे कुछ भी नहीं simple कर देता हूँ देखो यह आपका question है थोड़ा सा shortcut लगा लेते हैं ना ओके तो यहाँ पर part number three की बात करते है part number one two और three point scored by B in four games कौन कौन से point score करेंगे 0,8,6,4 0,8,6,4 ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है mean of B's score किसका score निकालना चाते हो आप B का score निकालना चाते हो B's score तो आएगा क्या sum of points in four games divided by number of games A नहीं आप कोन आजेगा B क्योंकि B की बात कर रहे है और ये वाले सारी की सारी calculation है वो क्या हो जाएगी change हो जाएगी change हो जाएगी तो answer लिखेंगे हम यहाँ पे 0 plus 8 plus 6 plus 4 divided by 4 अब बताओ कितना आएगा 6 plus 4 10 10 plus 8 18 18 divided by 4 18 divided by 4 2 से cancel करो ये 9 पर ये 2 पर that means 9 by 2 या फिर आप इसको कह सकते हो 4.5 कितना आ गया 4.5 या फिर यहाँ पे लिख देता हूँ mean is equal to 4.5 अब एक चीज़ देखो आप क्या देखोगे पहले हमने निकाला था mean किसका निकाला था A का A का जो average था वो कितना था 12.5 अब B का निकाल दिया B का कितना है 4.5 चलो लगे हाथो C का भी निकाल लेते है अपने लिए 11 प्लस 8 कितना होता है 19 19 प्लस 3 कितना होता है 22 तो 22 को 3 से डिवैड कर दो जब आप डिवैड करोगे 7.3 something आएगा कितना आएगा 7.3 something ठीक है सिर्फ मैं अपने लिए निकाल रहा हूँ आपको ये चीजे notebook में नहीं लिखनी है ठीक है बाकी तो लिखनी है लेकिन ये जो red pen से लिखा भी वो नहीं लिखना अब ये बताओ सबसे ज़्यादा average किसकी है A की 12 है B की 4.5 और C जो आपका था C की कितनी है 7.3 तो सबसे ज़्यादा average किसकी है A की तो best performer कौन होगा तो अंसर आजाएगा A तो अब लिखना आपको अंसर जो मैं लिखने वाला हूँ ठीक है जो आपका fourth part है उसका अंसर आएगा यहाँ पे क्या आएगा fourth part का अंसर A is the थोड़ा सा कोमा भी दे सकते हो A is the best performer performer ठीक है because because the average of A is highest ठीक है A की जो average है वो highest है इसी वज़े से A कह है best performer है तो आपका question number five finish देखा जितना बड़ा question था उससे छोटा हमारा क्या है answer तो चलो आप question number six start करते हैं sixth question अगर आप अब देखते हूँ तो इसके अंदर क्या दिया हुआ है एक class के अंदर कुछ students हैं जिनोंने science का test दिया है hundred marks का उसमें से उन बच्चों को marks मिले है 85, 76, 90, 85, 39, 48, 56, 95, 81 and 75 लगता है कोई अच्छी class थी अच्छे marks आई हुए है ना आपकी तरह तो आपको find क्या करना है हमें क्या मतलब इनके marks क्या है हमें तो अपने question से मतलब है कि हमें क्या find out करना है तो हमें find out करना है सबसे पहले तो highest and lowest marks इतना असान question भी हो सकता है गलत बात है ना आपको इतना असान question देना सरा सर गलत बात है चलो कोई बात ने अब दिया है तो करना तो पड़ेगा उसके बाद range of the marks obtained फिर से असान question दे दिया कोई बात नहीं फिर mean marks obtained by the group कोई बात नहीं असान है ये भी हमारे लिए तो है ना अब देखो आप क्या करोगे सबसे पहले first question करोगे first क्या लिखोगे highest marks highest marks is equal to कितने है देखो यहां से सबसे ज़्यादा highest marks किसके है तो हम देखेंगे तो हमें पता चल जाएगा answer is 95 और lowest marks ये भी आसान है ये कौन से हमारे लिए बड़ी बात है ठीक है lowest marks कौन से है देखो ध्यान से बताओ कौन है वो class का नालाया एक बच्चा ये रहा 39 marks अब second question में क्या पूछा था उसने range और range का formula हमें मालूम है range is equal to highest marks minus lowest marks ओके तो highest marks कितने है 95 और lowest 39 माइनस करो बताओ 15 में से अगर आप 9 माइनस करोगे क्योंकि 5 है तो 15 में से 9 माइनस करोगे तो answer आएगा 6 ये बन गया 8 ये बन गया 3 8 में से 3 जाएगा तो 56 ये बन गया हमारा answer for second part अब बात आए third की mean find out करना है mean find out करने के लिए क्या करोगे sum of marks ठीक है obtained by obtained by students जो marks आए है उनका sum निकालेंगे divided by number of marks ये फिर student तो number of students कितने students हैं तो simple सी बात है लिखो उपर से देखो 85 plus 76 85 plus 76 plus 90 plus 85 plus 39 फिर 48 उसके बाद 48 के बाद 56 56 के बाद 95 95 के बाद 81 ठीक है और 81 के बाद 75 और divide किसके साथ करोगे कितने students हैं यहाँ पर students है 12345678910 तो क्या है 10 students है मुझे नहीं लगता कि यहाँ से आपको कोई भी problem होनी चाहिए बस आपको क्या करना है add करना है तो जब आप इनको add कर लोगे तो क्या होगा तो इनको add करने से इन सभी numbers को add करने से जो answer आएगा वो आएगा 730 कितना आ जाएगा 730 अब 730 को क्या करोगे 10 से divide करोगे जिससे 00 cancel and the mean is 73 so answer आपका आ गया 73 simple question बिलकुल आसान था और जहां तक में रख्याल है यह तो बिलकुल छोटा सा question था तो students आज के class में बस इतना ही बाकी questions हम next video में करेंगे thank you have a good day